हेलो एवरीवन, अगर आप जाना चाहते हैं इंडियन एयरफोर्स में, तो इंडियन एयरफोर्स आपको दे रहा है मौका इंडियन एयरफोर्स को as a lieutenant officer join करने का। AFCAT का एग्जाम साल में दो बार होता है और इस बार फर्स्ट ऑफ जून को आया है AFCAT 2 2022 का NOTIFICATION. तो आइए जानते हैं इसके बारे में important points, eligibility, age criteria, educational qualification and important dates. The first thing is कि जैसे ही आप देखते हैं इस NOTIFICATION के बारे में तो आपको जानना होता है कि कब से कब तक आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। AFCAT का फॉर्म फर्स्ट जून से लेकर तीस जून तक के बीच में आप भर सकते हैं। एग्जाम होने वाला है आपका अगस्त के मंथ में, तो अगस्त के मंथ में ही आएगा आपका एडमिट कार्ड। 26, 27, 28 ऑफ अगस्त को आपका एडमिट कार्ड आने वाला है और अगले ही महीने सितंबर के मंथ में आपके रिजल्ट्स आ जाएंगे। अगर आपने फॉर्म भरने में कुछ भी गलती की तो आपको पैनिक नहीं होना है, क्योंकि AFCAT आपको फॉर्म भरने के बाद मौका देता है इस फॉर्म को करेक्ट करने का भी। तो आप बिल्कुल भी वेट ना करें, जैसे ही आपको फॉर्म के बारे में सारे इंफॉर्मेशंस पता चल जाएंगे, कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए और सही तरीका फॉर्म भरने का, आप इस फॉर्म को भर दीजिए। द नेक्स्ट थिंग इज, जैसे कि आप देख सकते हैं कि NOTIFICATION जानने के बाद आपको जानना होता है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। तो the first eligibility criteria is कि इंडियन सिटीजन ही इस फॉर्म को भर सकते हैं बस। और the next thing is age and qualification. तो एज एंड क्वालिफिकेशन के लिए आप यहाँ पे देख सकते हैं AFCAT में लेफ्टिनेंट बनने के लिए आपके पास तीन अपॉर्चुनिटी है। आप AFCAT को as a flying officer join कर सकते हैं या फिर ग्राउंड ड्यूटी में आप टेक और नॉन टेक ऑफिसर ज्वाइन कर सकते हैं। तो AFCAT में फ्लाइंग ऑफिसर ज्वाइन करने के लिए आपका एज होना चाहिए सेकेंड ऑफ जुलाई 1999 से लेकर फर्स्ट जुलाई 2003 तक, यानी कि 20 से लेकर 24 साल तक। लेकिन अगर आपके पास DGCA द्वारा प्रमाणित कमर्शियल पायलट का लाइसेंस है तो आपको दो साल का रिलैक्सेशन मिलेगा और आपको एज लिमिट होना चाहिए आपका सेकेंड जुलाई 1997 से लेकर फर्स्ट जुलाई 2003 तक। और अगर आप as a ground duty forces में जाना चाहते हैं तो मैकेन तो टेक्निकल और नॉन टेक्निकल दोनों के लिए विंडो ओपन है और यहाँ पे भी आपका एज लिमिट जो है वो 20 से लेकर 24 साल तक का ही है। यानी कि अगर आपके पास DGCA है तो ये एज लिमिट 26 बढ़ जाती है, बाकी आप 20 से लेकर 24 साल के होते हैं तो आप आराम से AFCAT को ज्वाइन कर सकते हैं। फिर the next thing is educational qualification. Educational qualification में आप flying officer, ground duty, tech और नॉन टेक दोनों ही एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आप यहाँ देख सकते हैं।
एज अ फ्लाइंग ड्यूटी आप देखें कि मैथ्स और फिजिक्स के साथ साथ ट्वेल्थ में आपको 50% मार्क्स चाहिए और फ्लाइंग ब्रांच में जाने के लिए आपके ग्रेजुएशन में 60% मार्क्स होना अनिवार्य है। यहाँ पे आप देखें कि जब आप ग्राउंड ड्यूटी में as a technical officer join करते हैं तो 50% मार्क्स मैथ्स और फिजिक्स के साथ साथ ट्वेल्थ में होने चाहिए और 60% मार्क्स आपके साथ ही साथ यहाँ पर ग्रेजुएशन में बीई और बीटेक होना अनिवार्य है। यानी कि किसी भी फील्ड से ग्रेजुएशन नहीं, बीई और बीटेक जो है तभी आप ग्राउंड ड्यूटी में as a technical officer join कर सकते हैं। अगर आपको ग्राउंड ड्यूटी नॉन टेक में ज्वाइन करना है तो ना ही ट्वेल्थ में कोई ऐसा स्पेसिफिक स्कोर या सब्जेक्ट का मेंशन है और ग्रेजुएशन में भी आपको कोई ऐसा मेंशन नहीं है कि यहीं से ग्रेजुएशन करना है, बस ग्रेजुएशन में आपके 60% मार्क्स होना इंपॉर्टेंट है। द नेक्स्ट थिंग इज कि यहाँ पे वैकेंसीज आप देख सकते हैं। तो अगर आपका एज 20 से लेकर 26 साल के बीच में है तो आप इंडियन एयरफोर्स में जाने का सपना पूरा कर सकते हैं। तो ये हो गया आपका एज और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। लेकिन व्हाट अबाउट स्टडिंग, आपको पढ़ना क्या है? English, reasoning, maths and GK, ये क्वेश्चंस आते हैं आपके एग्जाम में। 100 क्वेश्चन जहां पे ऑलमोस्ट इक्वल वेटेज है आपके इंग्लिश, मैथ्स, रीजनिंग और जीके का। इंग्लिश में ज्यादा आपको अलग चीजें नहीं पढ़नी है, जिस तरह आप गवर्नमेंट जॉब्स की प्रिपरेशन करते हैं वैसे ही आपको प्रिपरेशन कंटिन्यू रखनी है। बस AFCAT का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखना है, बार बार मॉक टेस्ट करना है, प्रैक्टिस। रीजनिंग में भी आपको मॉक टेस्ट प्रैक्टिस करना है और जनरल अवेयरनेस और, uh, मैथ्स के लिए भी आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखकर मॉक टेस्ट प्रैक्टिस करना है। लेकिन अगर आप 110% सक्सेस चाहते हैं अपने AFCAT एग्जाम में तो हम आपके लिए लाए हैं एक बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी। ये अपॉर्चुनिटी है, ये अपॉर्चुनिटी है AFCAT 2 2022 का ये बैच जो कि आपको 110% AFCAT में सिलेक्शन दिलाएगा। कोई भी स्टूडेंट जो कि ग्रेजुएट है और उसकी एज 20 से लेकर 26 साल के बीच में है और वो इस बैच को ज्वाइन करते हैं तो ये बैच है तो एट थाउजेंड ट्रिपल नाइन का, लेकिन कोड यहाँ पे मैंने यूज किया है वाई तीन सौ बत्तीस और Y three three two code use करने पर यह बैच सिर्फ टू थाउजेंड सिक्सटी नाइन रुपीज का आपको मिल जाएगा, जहां पर आपको सारे सब्जेक्ट्स पूरे ही कंसेप्ट के साथ, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बैंक के साथ और बार-बार मॉक टेस्ट प्रैक्टिस आपको करवाया जाएगा। बहुत सारे मॉक टेस्ट प्रैक्टिस, बहुत और भी चीजें आपको यहाँ मिलेंगी जैसे कि पीडीएफ, ई बुक्स और मील और बहुत सारे क्वेश्चंस जो कि आपके एग्जैक्टली एग्जाम के पैटर्न पे हैं। अगर आप डिफेंस के और भी एग्जाम्स का प्रिपरेशन करते हैं जैसे कि AFCAT, CAPF, CDS, तो आप डिफेंस का महापैक ले सकते हैं जहां पे आपको AFCAT, CAPF, CDS में OTA और IMA दोनों ही मिलेंगे। So this is the chance guys. AFCAT 2 2022 का NOTIFICATION आ चुका है, वैकेंसीज आ चुकी है, बहुत सारे बच्चे हैं जो प्रिपरेशन कर रहे हैं। क्या आप द मोस्ट कॉम्पिटेंट बच्चे हैं? अगर आपको और भी मेहनत करना है और भी आपको अपना सपना पूरा करना है तो आप इस बैचेस में एनरोल कर सकते हैं। मैं बैचेस में एनरोल करने का तरीका आपको बता देती हूँ। यहाँ पे मैंने गूगल में Adda247 टाइप किया है, यहाँ पे मैं लिंक पे गई और मैंने यहाँ पे ऑल कोर्सेज में डिफेंस के सेक्शन में मैंने यहाँ क्लिक किया। एफ कैट, एफ कैट का बैच मुझे दिख रहा है और एफ कैट का बैच में मुझे कोड यूज करना है कौन सा, Y332 और अप्लाई कर देना है। इसको अप्लाई करते ही एफ कैट का बैच मुझे सिर्फ 2069 रुपीज का मिल जाएगा। तो NOTIFICATION आ चुका है और आप लोग आज ही से तैयारी जल्दी से शुरू कर दें मेरे साथ और एफ कैट के पूरी टीम के साथ। Thank you.